Good morning everyone, welcome to civil services study. Practice set number ये फिफ्टीन है यूपी पीसीएस के लिए। इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर फिफ्टीन तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। इन सभी क्वेश्चंस या वीडियो का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। इस टेस्ट सीरीज़ की फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप कर दीजिए। पहला प्रश्न है, और यह प्रश्न यूपीएससी सिविल सेवा में आया था पाँच जून को। अशोक के प्रमुख शिलालेख हैं ये, ठीक है, और वह स्थान जहाँ वो जिस राज्य में वो हैं। अशोक के प्रमुख शिलालेखों के स्थान, तो धौली है, धौली के सामने उड़ीसा लिखा है, एरागुड़ी के सामने आंध्र प्रदेश लिखा है, जोगड़ा के सामने मध्य प्रदेश और कालसी के सामने लिखा है कर्नाटक। देखिए उत्तराखंड में जो है अशोक का एकमात्र शिलालेख है कालसी, ठीक है, उत्तराखंड के देहरादून में है, ये कर्नाटक में नहीं है। और ये उत्तराखंड के आप प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को देखोगे, स्टेट पीसीएस हो, लोअर पीसीएस हो, दूसरे एग्जाम हो, हर एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है, और इम्पोर्टेंट है तो दूसरे स्टेट पीसीएस के लिए भी इम्पोर्टेंट है, और यूपीएससी ने भी जो है किया है इस प्रश्न को, और पाँच जून को भी किया। तो फोर से यहाँ एलिमिनेट कर सकते हो आप, तो एक और दो इसका आंसर हो जाएगा केवल, ठीक है। लेकिन यूपीएससी में जो है ये सवाल था तो युग्म वाला था कि युग्म तीनों युग्म सुमेलित हैं, चारों युग्म सुमेलित हैं, तो वहाँ पर जो है एलिमिनेट करना संभव नहीं था। तो पहला वाला गलत है, जोगड़ा जो है उड़ीसा में है, धौली उड़ीसा में है, एरागुड़ी आंध्र प्रदेश में है। तो पहला वाला करेक्ट हो गया, दूसरा भी करेक्ट हो गया, तीसरा वाला सुमेलित नहीं है और चौथा भी सुमेलित नहीं है। ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप पेड सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो। तो देखिए धौली में पाए गए पुरातात्विक अवशेषों ने जो है इसकी प्राचीनता का पता तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व विशेष रूप से अशोक के समय से लगाया। धौली ऐतिहासिक महत्व का है क्योंकि कहाँ पर है धौली? उड़ीसा में, ठीक है, क्योंकि सम्राट अशोक के प्रसिद्ध शिलालेखों में से जो है एक यहाँ स्थित है और धौली जो है उड़ीसा में स्थित है। तो पहला वाला स्टेटमेंट जो हो गया सुमेलित। दूसरे की बात करें एरागुडी की, तो आंध्र प्रदेश के कुरनूल डिस्ट्रिक्ट में एरागुडी के पास अशोक रॉक एडिट साइट है। यह शिलालेख मौर्य सम्राट अशोक की महत्वपूर्ण संपदाओं में से एक है, जिसमें बृहद और छोटे शिलालेख शामिल हैं। तो तीसरा वाला भी सुमेलित हो गया। चौथा वाला सुमेलित नहीं है क्योंकि तीसरा वाला दूसरा वाला सुमेलित हो गया, तीसरा वाला सुमेलित नहीं है क्योंकि जोगड़ा जो है उड़ीसा में, और चौथा वाला भी सुमेलित नहीं है क्योंकि कालसी जो है उत्तराखंड के देहरादून में। तो जोगड़ा की बात करें, जोगड़ा उड़ीसा राज्य के जंगम जिले में बहरामपुर और पुरुषोत्तमपुर शहरों के निकट स्थित है। जोगड़ा उड़ीसा का एक अन्य स्थान जहां अशोक की बृहद शिलालेख मौजूद है, अशोक का बृहद शिलालेख मौजूद है। इसे जो है कलिंग शिलालेख भी कहा जाता है। और अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है? तेरहवें शिलालेख में, इसको याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए जब अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया उस समय या उस दौरान कालसी स्थित शिलालेख में युद्ध के बाद अशोक के मानवीय दृष्टिकोण को लिपिबद्ध किया गया। कालसी जो है उत्तराखंड के देहरादून में स्थित है, याद रखिएगा।
रामानुज के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताने के इनमें से कौन सा सही है। देखिए, रामानुज के अनुसार मोक्ष प्राप्त करने का उपाय विष्णु के प्रति अनन्य भक्ति भाव रखना है। रामानुज ने विशिष्टाद्वैत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया। रामानुजाचार्य न्यूज़ में थे, इनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा। फिलहाल ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। यूपीपीसीएस में जो है कई बार 2022 की सीरीज़ में हमने रामानुजन से सवाल बनाए और यूपीएससी में भी जो है किया था प्रश्न रामानुज से। तो हाल ही में जो कि देखिए तेलंगाना के हैदराबाद में भारत के प्रधानमंत्री द्वारा रामानुज की आसन मुद्रा में विश्व की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा का उद्घाटन किया गया। और रामानुज का जन्म हुआ था ग्यारहवीं शताब्दी में तमिलनाडु में, और वे विष्णु भक्त अलवार संतों से बहुत प्रभावित थे। उनके अनुसार मोक्ष प्राप्त करने का उपाय विष्णु के प्रति अनन्य भक्ति भाव रखना है। भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि से भक्त उनके साथ एकाकार होने का परम आनंद प्राप्त कर सकता है। अब देखिए, रामानुज ने विशिष्टाद्वैत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया, मैच करने के लिए पूछा जाता है एग्जाम में, जिसके अनुसार मतलब विशिष्टाद्वैत के अनुसार आत्मा जो है वो परमात्मा से जुड़ने के बाद भी अपनी अलग सत्ता बनाए रखती है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसने 1024 ईस्वी में अपने 5000 सैनिकों के साथ सोमनाथ मंदिर पर हमला कर दिया और उसकी संपत्ति उसने लूट ली और मंदिर को पूरी तरह नष्ट कर दिया? कौन था वो? महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी, अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन कासिम? गुजरात का सोमनाथ मंदिर, इससे रिलेटेड प्रश्न पूछा गया था यूपीएससी में। महमूद गजनवी था वो। तो सोमनाथ मंदिर गुजरात राज्य में अरब सागर के तट पर स्थित है। श्री सोमनाथ जो है भारत के बारह ज्योतिर्लिंगों में प्रथम है। सोमनाथ मंदिर का उल्लेख जो है अलबरूनी ने भी किया है, ठीक है, अलबरूनी ने अपने यात्रा वृत्तांत में किया था और इसी से प्रभावित होकर महमूद गजनवी 1024 ईस्वी में अपने 5000 सैनिकों के साथ सोमनाथ मंदिर पर हमला करने चला गया और उसने वहां जाकर सोमनाथ मंदिर की संपत्ति लूट ली और साथ ही मंदिर को पूरी तरह नष्ट कर दिया। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। Consider the relation of B cell and T cell, यानी बी कोशिकाओं और टी कोशिकाओं के संबंध में विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, दूसरा स्टेटमेंट है, बताने के इनमें से कौन सा सही होगा। देखिए, रोग जनकों की अनुक्रिया में बी कोशिकाएं हमारे रक्त में प्रोटीनों की एक श्रृंखला उत्पन्न करती हैं। बी कोशिकाएं, टी कोशिकाएं स्वयं तो प्रतिरक्षियों का स्रावण नहीं करती, लेकिन प्रोटीन उत्पन्न करने में बी कोशिकाओं की सहायता करती हैं। क्या ये दोनों बातें सत्य हैं? बिल्कुल, ये दोनों की दोनों बातें सत्य हैं और सी है इसका आंसर।
तो देखिए, प्राथमिक और द्वितीय, प्राथमिक और द्वितीयक प्रतिरक्षा अनुक्रियाएं हमारे शरीर के रक्त में मौजूद दो विशेष प्रकार के कोशिकाओं द्वारा होती हैं। ये कोशिकाएं हैं बी कोशिकाएं और टी कोशिकाएं। रोगजनकों की अनुक्रिया में बी कोशिकाएं हमारे रक्त में प्रोटीनों की एक श्रृंखला उत्पन्न करती हैं ताकि वे रोगजनकों से लड़ सकें, और ये जो है प्रोटीन प्रतिरक्षी कहलाती हैं, यानी एंटीबायोटिक्स कहलाती हैं। टी कोशिकाएं स्वयं तो प्रतिरक्षियों का स्रावण नहीं करती, लेकिन प्रोटीन उत्पन्न करने में बी कोशिकाओं की सहायता करती हैं। जिसको नहीं समझ में आया है तो जो है इसका इंग्लिश वर्जन भी देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। परासूक्ष्म कण यानी नैनो पार्टिकल्स के संदर्भ में विचार करना है। देखिए, ये पर्यावरण में प्राकृतिक रूप से बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं, ये प्रकृति में मौजूद हैं और मानवीय गतिविधियों के परिणाम स्वरूप भी निर्मित होते हैं। क्या ये दोनों बातें करेक्ट हैं? बिल्कुल, ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं। सी है इसका आंसर, यूपीएससी में पूछा गया था। तो नैनो पार्टिकल्स की बात करें तो पर्यावरण में प्राकृतिक रूप से बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं, ये ये प्रकृति में मौजूद हैं और मानवीय गतिविधियों के परिणाम स्वरूप भी निर्मित होते हैं। प्रसाधन उद्योग द्वारा सौंदर्य प्रसाधन, एंटी एजिंग क्रीम हो गई, मॉइस्चराइजर हो गई, परफ्यूम हो गई, सनस्क्रीन हो गई, इनमें जो है सक्रिय घटकों के उचित प्रदर्शन तथा जैव उपलब्धता के लिए जो है नैनो कणों को विकसित कर नैनो तकनीक का लाभ लिया जा रहा है। देखिए, nano particles are naturally found in large quantities in the environment. These are present in nature and are also produced as a result of human activities. ठीक है, कॉस्मेटिक में, एंटी एजिंग क्रीम्स में, मॉइस्चराइज़र में, परफ्यूम्स में और सनस्क्रीन में। नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित पर विचार करना क्या क्या है ये? Carbon monoxide, nitrogen oxide, ozone, sulphur dioxide. वातावरण में उपरोक्त में से किसकी या किनकी अधिकता होने से होती है अम्ल वर्षा या एसिड रेन? देखिए, यह है नाइट्रोजन ऑक्साइड हो जाएगा इसका और सल्फर डाइऑक्साइड हो जाएगा, यानी दूसरा चौथा हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड को हटा दीजिए, बी हो जाएगा इसका आंसर। तो अम्ल वर्षा मानवीय क्रियाकलापों का उपोत्पाद है, ठीक है, जो वातावरण में नाइट्रोजन तथा सल्फर के ऑक्साइड निर्गमित करती है। Acid rain is a by product of human activities which release oxidize of nitrogen and sulphur into the atmosphere. Oxides.
नंबर सेवन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? राजस्थान में भारत का विशालतम सौर पार्क है, केरल में पूर्णतः सौर शक्तिकृत अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है और तेलंगाना के रामगुंडम में भारत का सबसे बड़ा 100 मेगावाट उत्पादन क्षमता वाला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र विकसित किया जा रहा है। उपरोक्त में से कोई नहीं। मतलब ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। डी वाला ये कहना चाह रहा है कि कोई भी गलत नहीं है। बिल्कुल यूपीएससी में प्रश्न पूछा था, ये केरल के कोचीन में जो है पूर्णतः सौर शक्तिकृत अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। और यूपीएससी में भी प्रश्न पूछा था पाँच जून को, और यूपी पीसीएस में भी प्रश्न पूछा था। यूपीएससी ने जो है स्टेटमेंट बनाकर पूछा था, दूसरा वाला स्टेटमेंट में था ये, ठीक है। और राजस्थान में भारत का सबसे बड़ा सौर पार्क है, ये भी सही है, ये भी सही है। और तेलंगाना के रामगुंडम में भारत का सबसे बड़ा सौ मेगावाट उत्पादन क्षमता वाला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र विकसित किया जा रहा है। ये तीनों के तीनों करेक्ट हैं, गलत कोई है नहीं, तो हम आंसर इसका लगाएंगे डी। तो देखिए भारत का भदला सौर पार्क विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क है, न केवल भारत बल्कि एशिया और विश्व का भी, ठीक है। अब भादला, ठीक है, भादला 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 सोलर पार्क जो है राजस्थान के सूखे तथा रेतीले क्षेत्र में स्थित है और यह पार्क चौदह हज़ार एकड़ क्षेत्रफल में फैला हुआ है। बात करें केरल के कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट की, तो विश्व का पहला एयरपोर्ट है जो पूरी तरह से सौर ऊर्जा संचालित होगा ये, ठीक है। और तेलंगाना के पेद्दापल्ली जिले की बात करें तो रामागुंडम में national thermal power corporation limited यानी एनटीपीसी के द्वारा भारत का पहला 100 मेगावाट उत्पादन क्षमता वाला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र विकसित किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। प्रादेशिक समुद्र की सीमा के तहत प्रत्येक राज्य को अपने प्रादेशिक समुद्र के विस्तार को डैश से अधिक की सीमा तक स्थापित करने का अधिकार है। दस नॉटिकल मील, बारह नॉटिकल मील, सात नॉटिकल मील, नौ नॉटिकल मील। यह है बारह समुद्री मील, ठीक है, यानी बी है इसका आंसर। तो प्रादेशिक समुद्र की सीमा के तहत प्रत्येक राज्य को अपने प्रादेशिक समुद्र के विस्तार को बारह समुद्री मील से अधिक की सीमा तक स्थापित करने का अधिकार है, जिसे समुद्री कानून पर संयुक्त राष्ट्र अभिसमय के अनुसार निर्धारित आधार रेखा से मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। वन्य जीव संरक्षण के बारे में भारतीय विधियां जो हैं, जो कानून है, उसके संदर्भ में दो स्टेटमेंट है, बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट है। देखिए वन्य जीव जो है वो एकमात्र सरकार की संपत्ति है। अगर आप न्यूज़ आपने देखी हो तो बॉम्बे हाई कोर्ट ने जो है इसके ऊपर निर्णय दिया था हाल ही में, यूपीएससी ने प्रश्न कर लिया। देखिए जब किसी वन्य जीव को संरक्षित घोषित कर दिया जाता है तो चाहे वह वो अपने संरक्षित क्षेत्र में रहे या बाहर निकल के सड़क पर आ जाए, ठीक है, तो क्या होगा, उसे जो है समान संरक्षण का हकदार होगा वो जीव, ठीक है। करेक्ट है क्या? बिल्कुल, ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर।
तो हाल ही में बॉम्बे हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया है कि बाघों सहित जंगली जानवरों को सभी उद्देश्यों के लिए सरकारी संपत्ति माना जाना चाहिए और उनके द्वारा किए गए किसी भी नुकसान की भरपाई कौन करेगी? सरकार करेगी। ठीक है, पहला सही है, दूसरा भी सही है, क्योंकि जब किसी जानवर को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत संरक्षित जानवर घोषित किया जाता है तो उसे उसी सुरक्षा का लाभ मिलेगा, चाहे वह संरक्षित क्षेत्र में मौजूद हो अपने या फिर संरक्षित क्षेत्र के बाहर चला जाए। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक जीव की कुछ प्रजातियाँ कवकों के कृषकों के रूप में जानी जाती हैं? चींटी, कॉकरोच, केकड़ा, मकड़ी। Some species of which one of the following organism are known as cultivars of fungi. कौन है? आंट, आंट है, ठीक है, चींटी। तो चींटी की प्रजाति को कवक के कृषकों के रूप में जाना जाता है। कुछ अन्य कीट जैसे कि मार्स, पेरिविंकल, दीमक हो गई, भृंग हो गई, ये भी कवक के कृषकों के रूप में जाने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। भारत में निम्नलिखित में से कौन एक, वो कौन एक है इनमें से जो उन फैक्ट्रियों में जिनमें कामगार नियुक्त हैं, औद्योगिक विवादों, समापनों, छंटनी और कामबंदी के विषय में सूचनाओं को संकलित करता है? श्रम ब्यूरो करता है ये काम। तो भारत में औद्योगिक विवादों, ठीक है, बंदियों और छंटनी पर सांख्यिकी श्रम ब्यूरो का एक वार्षिक प्रकाशन है जो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के तहत एक संलग्न कार्यालय है। तो सी करेक्ट हो गया। श्रम और रोजगार मंत्रालय के तहत एक संलग्न कार्यालय के रूप में श्रम ब्यूरो की स्थापना कब की गई थी? एक अक्टूबर 1946 को की गई थी। ठीक है, इसको पढ़ लीजिएगा आप। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अधीन गठित किया गया है? केंद्रीय जल आयोग, केंद्रीय भूजल बोर्ड, केंद्रीय भूजल प्राधिकरण या राष्ट्रीय जल विकास अभिकरण? केंद्रीय भूजल प्राधिकरण, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। तो देश में भूजल संसाधनों के विकास और प्रबंधन को विनियमित एवं नियंत्रित करने के लिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की धारा तीन तीन के तहत केंद्रीय भूजल प्राधिकरण का गठन किया गया। तो सी वाला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित राज्यों पर विचार कीजिए। आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, केरल, त्रिपुरा। उपरोक्त में से कितने आमतौर पर चाय उत्पादक राज्यों के रूप में जाने जाते हैं? यूपीएससी ने प्रश्न किया था ये। देखिए, सबसे ज़्यादा चाय उत्पादक है भारत में कौन? असम। असम के बाद त्रिपुरा, उसके बाद है पश्चिम बंगाल, अब इसमें कौन-कौन हो जाएगा? इसमें हो जाएगा केरल, केरल, इसमें हो जाएगा त्रिपुरा भी, इसमें हो जाएगा हिमाचल भी। आंध्र प्रदेश को हटा दीजिए तो एक को एलिमिनेट करके आंसर मिलता, सी हो गया इसका आंसर, दो तीन चार। तो भारतीय चाय बोर्ड की वार्षिक रिपोर्ट वर्ष 2019-20 के अनुसार सामान्यतः चाय उत्पादक राज्य असम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल जब ऊपर की तरफ जाओगे तो दार्जिलिंग है ना, वहाँ होती है चाय। तमिलनाडु है, केरल है, हिमाचल प्रदेश है। टी गार्डन देखने को मिलेंगे अगर आप करोगे इन राज्यों की यात्राएं। नंबर 14 पर आ जाइए। भारत में निम्नलिखित में से कौन मुद्रास्फीति को नियंत्रित करके कीमत स्थिरता बनाए रखने के लिए उत्तरदायी है? In India who among the following is responsible for maintaining price stability by controlling inflation? RBI, RBI, Bharatiya reserve bank of India. तो देखिए, मौद्रिक नीति का प्राथमिक उद्देश्य विकास के उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए मूल्य स्थिरता बनाए रखना है। सतत विकास के लिए मूल्य स्थिरता एक आवश्यक पूर्व शर्त है। भारत का रिजर्व बैंक मौद्रिक नीति के संचालन की जिम्मेदारी लेता है और यह जिम्मेदारी भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 उसको देता है। ठीक है, उसी का इंग्लिश वर्जन है, इसको पढ़ लीजिएगा। नंबर 15 पर आ जाइए। निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों पर विचार कीजिए तो जरा। बारिंद्र कुमार घोष, जोगेश चंद्र चटर्जी, रास बिहारी बोस, इनमें से कौन गदर पार्टी के साथ सक्रिय रूप से जुड़ा था या जुड़े थे? बारिंद्र कुमार घोष नहीं जुड़े थे, जोगेश चंद्र चटर्जी नहीं जुड़े थे, रास बिहारी बोस जुड़े थे। तो केवल इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तीन। यूपीएससी ने किया था प्रश्न ये भी। तो बारिंद्र कुमार घोष के बारे में बात करेंगे, जोगेश चंद्र के बारे में बात करेंगे, रास बिहारी बोस के बारे में बात करेंगे। तो बारिंद्र कुमार घोष बंगाली क्रांतिकारी आंदोलन जुगंतर या युगांतर के संस्थापक सदस्य थे, तो गदर पार्टी से नहीं जुड़े थे वो। यो जोगेश चंद्र जो है अनुशीलन समिति के सदस्य बने और हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक सदस्यों में से एक थे, गदर पार्टी से नहीं जुड़े थे वो। रास बिहारी बोस ब्रिटिश राज के खिलाफ भारतीय क्रांतिकारी नेता थे, वह गदर विद्रोह के प्रमुख आयोजकों में से एक थे। तो डी वाला करेक्ट हो गया। भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। आर्यदेव, दिग्नाग, नाथ मुनि। आर्यदेव के सामने है जैन विद्वान, दिग्नाग बौद्ध विद्वान, नाथ मुनि वैष्णव विद्वान। ऐतिहासिक व्यक्ति हैं ये, किस रूप में जाने गए? देखिए, आर्यदेव का संबंध जो है वो जैन धर्म से नहीं है, बौद्ध धर्म की महायान शाखा से है, तो पहला वाला गलत है। दिग्नाग बौद्ध धर्म से ही है, नाथ मुनि वैष्णव विद्वान। तो एक को हटा दीजिए, जहाँ जहाँ एक है वो नहीं होगा, केवल दूसरा तीसरा हो जाएगा।
तो आर्यदेव की बात करें तो आर्यदेव महायान बौद्ध भिक्षु, नागार्जुन के शिष्य और मध्यमा दार्शनिक थे, यानी बौद्ध धर्म से संबंध हो गया आर्यदेव का, तो पहला वाला हो गया गलत। दिग्नाग की बात करें, दिग्नाग या दिग्नागा भारतीय बौद्ध विद्वान और भारतीय तर्कशास्त्र के बौद्ध संस्थापकों में से एक थे, वो तो दूसरा वाला करेक्ट हो गया। नाथ मुनि की बात करें तो नाथ मुनि एक वैष्णव धर्मशास्त्री थे जिन्होंने नलियर दिव्य प्रबंधम को एकत्र और संकलित किया था। नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। अल्फांसो द अल्बुकर्क बीजापुर के सुल्तान से गोवा छीना उसने और 1611 में अंग्रेजों ने दक्षिण भारत में मछलीपट्टनम में अपना पहला कारखाना जो है स्थापित किया था। ये दोनों सही हैं या फिर ये दोनों गलत हैं? क्या कहना चाह रहा है प्रश्न? ये दोनों सही हैं, ठीक है, सी है इसका आंसर। तो अल्फांसो द अल्बुकर्क के पास जो है तेईस युद्धपोत और लगभग एक हज़ार सैनिक थे। जनवरी 1510 में उसने क्या किया, गोवा पर आक्रमण कर दिया। उस समय गोवा की जो सत्ता थी वह बीजापुर के शासक के हाथों में थी। अब ये बीजापुर का जो शासक था या सुल्तान था, क्या कर रहा था, राज में विद्रोह का दमन करने में लगा हुआ था। मौके का फायदा उठा लिए अल्फांसो द अल्बुकर्क ने और गोवा पर जो है कब्जा कर लिया इसने। तो पहला स्टेटमेंट हो गया करेक्ट। 1611 में जब अंग्रेजों ने दक्षिण भारत में मछलीपट्टनम में अपना पहला कारखाना स्थापित किया था, ठीक है, लेकिन जल्द ही गतिविधियों का मुख्य केंद्र जो है वो मद्रास में स्थानांतरित हो गया। फ्रांसिस डे ने सोलह सौ उनतालीस में विजयनगर साम्राज्य के प्रतिनिधि चंद्रगिरी से मद्रास को पट्टे पर दे दिया और उन्होंने एक किलेबंद कोठी का निर्माण किया जिसका नाम सेंट, हाँ, फोर्ट सेंट जॉर्ज रखा। नंबर एटीन पर आ जाइए, जो आर्द्रभूमि होते हैं, जो वेटलैंड होते हैं, वो क्या-क्या करते हैं? महत्वपूर्ण निस्यंदक हैं, मतलब इंपॉर्टेंट फिल्टर्स होते हैं, वो अवसाद को ट्रैप करती हैं, ठीक है। जो आर्द्रभूमियाँ होती हैं प्रदूषकों को हटाती हैं क्या, रिमूव पॉल्यूटेंट्स, जल को शुद्ध करती हैं क्या, प्यूरिफाई वाटर, अपरदन को नियंत्रित करती हैं क्या, कंट्रोलिंग इरोजन। अपरदन को नियंत्रित कर सकती हैं क्या आर्द्रभूमियाँ? वेटलैंड्स, यूपीएससी ने प्रश्न किया था आर्द्रभूमियों के ऊपर, बिल्कुल महत्वपूर्ण निस्यंदक हैं आर्द्रभूमियाँ, अवसाद को ट्रैप करती हैं आर्द्रभूमियाँ, प्रदूषकों को हटाती हैं आर्द्रभूमियाँ, जल को शुद्ध करती हैं, अपरदन को नियंत्रित करती हैं। तो सब कुछ तो कर गई आर्द्रभूमियाँ। One two three four five, इसका आंसर हो जाएगा डी। तो देखिए आर्द्रभूमि जो है महत्वपूर्ण निस्यंदक हैं, ठीक है, यानी इंपॉर्टेंट फिल्टर्स हैं। ये अवसाद को ट्रैप करती हैं, प्रदूषकों को हटाती हैं और जल को शुद्ध करती हैं। आर्द्रभूमियाँ अपरदन को भी नियंत्रित करती हैं। इस प्रकार आर्द्रभूमियाँ अवसाद संतुलन और मृदा स्थिरीकरण को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं।
अब आ जाइए आप क्वेश्चन नंबर 19 पर। वायु में अत्यधिक ozone, excessive ozone in the air, मानव स्वास्थ्य पर एक उल्लेखनीय प्रभाव डाल सकता है। यह सांस लेने में समस्या पैदा कर सकता है, अस्थमा तथा फेफड़ों की बीमारियों का कारण बन सकता है। बिल्कुल ये सब कुछ कर सकता है वायु में अत्यधिक ओजोन। तो देखिए, एक होती है ज़मीनी स्तर की ओजोन और दूसरी होती है वायु में अत्यधिक ओजोन। ज़मीनी स्तर की ओजोन पर प्रकाश रासायनिक धूम्र यानी फोटोकेमिकल स्मोक के प्रमुख घटकों में से एक है। ठीक है, ज़मीनी स्तर पर ओजोन। धूप के मौसम में ओजोन प्रदूषण का स्तर जो है वो उच्चतम होता है और वायु में अत्यधिक ओजोन मानव स्वास्थ्य पर एक उल्लेखनीय प्रभाव डाल सकता है, सांस लेने में समस्या पैदा कर सकता है, अस्थमा तथा फेफड़ों की बीमारियों का कारण बन सकता है ओजोन। बीसवां प्रश्न है, कभी-कभी समाचारों में उल्लेखित गुच्छी भारत में कहाँ उगते हैं? यूपीएससी ने प्रश्न किया था गुच्छी के ऊपर। गुच्छी मशरूम है हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, तमिलनाडु और जम्मू कश्मीर। देखिए गुच्छी की जो खेती है वो कॉमर्शियल नहीं होती, कहीं कहीं होती है, हिमालय में होती है, जैसे कि हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में और जम्मू कश्मीर में। तो तमिलनाडु को एलिमिनेट कर दीजिए, एक ही कटेगा तमिलनाडु से, तो इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री, यानी एक दो तीन बी। तो गुच्छी मशरूम की बात करें तो गुच्छी मशरूम जो है वो एस्कोमाइकोटा के परिवार मोरचेलासी, मोरचेलासी में कवक की एक प्रजाति है। हल्के पीले रंग के होते हैं गुच्छी मशरूम और इसकी खेती व्यावसायिक रूप से नहीं की जा सकती। ये उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में और जम्मू कश्मीर की तलहटी में उगते हैं और ना जाने कैसे यूपीएससी के दिमाग में घुस गए और पाँच तारीख को प्रश्न बना दिया गुच्छी मशरूम से। वो भी स्टेटमेंट वाला बनाया था, तीन तीन स्टेटमेंट। चलिए कोई नहीं, तो ये बीस कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद। आप यूपी पीसीएस 2023 की पेड सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके, जिसमें मिलेंगे आपको full test fifty plus, fifty plus का मतलब प्लस ही होता है, ठीक है, क्योंकि 2022 में हमारा प्राइमरी टारगेट 15 प्लस टेस्ट का था, हमने दिए कितने, 28।